Hello friends, welcome to gk quiz for YouTube channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जीके के Top 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसलिए वीडियो को पूरा तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लें, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले वीडियो का NOTIFICATION सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गान के मूल रूप में पद हैं। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूं, अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो राष्ट्रीय गान के मूल रूप में पांच पद हैं। कितने पद हैं? पांच पद हैं, इसको आप याद रखिएगा। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। Okay, now next question, question number second है, तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो देखिए तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत कौन है? तो डेडा बेटा है। कौन है? डेडा बेटा है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर इसकी ऊंचाई है, जो कि दक्षिण भारत की सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन होगी? तो अनय मोदी है। कौन है? अनय मोदी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनय मोदी है, जिसकी लंबाई की ऊंचाई कितनी है? तो छब्बीस सौ छियानवे मीटर है। ज़्यादा अंतर नहीं है। ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनय मोदी, और यह डेडा बेटा दक्षिण भारत की सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। Now next question, question number third है, राष्ट्रीय महामार्ग संख्या एक वन का समाप्ति स्थल है। तो देखिए राष्ट्रीय महामार्ग संख्या वन ए का समाप्ति स्थल कौन है? तो लेह है। कौन है? लेह है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। और इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई बारह सौ छब्बीस किलोमीटर है। कितनी है? बारह सौ छब्बीस किलोमीटर है, ठीक है। तो इसको आप याद, याद रखिएगा। चलिए अलग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, नई दिल्ली का शिलान्यास पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को किसने किया था? तो देखिए नई दिल्ली का शिलान्यास पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को सम्राट जॉर्ज पंचम ने किया था। किसने किया था? सम्राट जॉर्ज पंचम ने किया था। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए अलग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की सर्वाधिक चर्चित पुस्तक है। तो देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू की सर्वाधिक चर्चित पुस्तक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया है, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। देखिए डिस्कवरी ऑफ इंडिया की रचना जवाहरलाल नेहरू ने अहमदाबाद जेल में रहकर की थी। कब की थी? अहमदाबाद जेल में रहकर की थी, जब वे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बंदी बनाए गए थे। तो इसको आप याद रखिएगा। और एक चीज़ और मैं बता दूं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म इलाहाबाद में चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और इनके जन्मदिन पर ही बाल दिवस मनाया जाता है। कब हुआ था इनका जन्म? तो 14 नवंबर अठारह सौ नवासी में हुआ था। कब हुआ था? 14 नवंबर अठारह सौ नवासी में हुआ था। चलिए अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो देखिए सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो इसका बताना है आपको सूर्य ग्रहण के समय, ठीक है। सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा सूर्य ग्रहण के समय आता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। Now next question, question number seven है, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता साहित्यकार थे। तो देखिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का आरंभ उन्नीस सौ पैंसठ से किया गया। कब किया गया था? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का आरंभ उन्नीस सौ पैंसठ से किया गया था, ठीक है। तो बताना है कि उसमें विजेता, विजेता प्रथम विजेता साहित्यकार कौन थे? तो देखिए वो थे मलयालम साहित्य के थे। कौन थे? मलयालम साहित्य के थे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। ओके now next question, question number eight है, अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? तो देखिए अशोक के, अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में हमें जानकारी तेरहवें शिलालेख से मिलती है। किससे मिलती है? तो तेरहवें शिलालेख से मिलती है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है। और देखिए कलिंग युद्ध कब लड़ा गया था? देखिए कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, पर्णजोल क्या है? तो देखिए पर्णजोल मिट्टी कोणधारी वन प्रदेशों में मिलने वाली मिट्टी है। क्या है? पर्णजोल कोणधारी वन प्रदेशों में मिलने वाली मिट्टी है। क्या है? पर्णजोल कोणधारी वन प्रदेशों में मिलने वाली मिट्टी है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। Now next question, question number ten है, नीति निर्देशक तत्वों में बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? नीति निर्देशक तत्वों में बालकों के लिए के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? तो देखिए नीति निर्देशक तत्वों में बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 45 में किया गया है। किसमें किया गया है? अनुच्छेद 45 में किया गया है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। Now next question, question number eleven है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में उपपत्ति गणना विधि, कौन? उपपत्ति गणना विधि, और एक है आय विधि, कौन है? आय विधि, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा, ठीक है। उपयुक्त दोनों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में उत-, उत्पत्ति गणना विधि और आय विधि, यानी कि दोनों का उपयोग किया जाता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। Now next question, question number twelve है, कंप्यूटर विज्ञान में कंपाइलर किसे कहते हैं?
तो देखिए कंप्यूटर विज्ञान में कंपाइलर का कार्य उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में अनुवाद किया जाना है, ठीक है। क्या काम है उसका? तो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में अनुवाद करना, कंप्यूटर में कंपाइलर उसी को कहते हैं, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर किस दशक में सबसे कम रही? तो देखिए भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर सबसे कम उन्नीस सौ इकसठ इकहत्तर के बीच रही। कब रही? उन्नीस सौ इकसठ इकहत्तर के बीच रही, यानी बीच मतलब कम रही, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। Now next question, question number fourteen है, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो देखिए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। किसके अंतर्गत? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। और इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश एलिजाह इम्पे थे। कौन थे? एलिजाह इम्पे थे, एलिजाह इम्पे, इसको आप याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, स्वतंत्रता स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जेपी कृपलानी थे। कौन थे? जेपी कृपलानी थे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। देखिए जेपी कृपलानी को उन्नीस सौ छियालीस के मेरठ कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्ष चुना गया था, जो स्वतंत्रता के समय भी यही थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है। तो देखिए एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के कारण होता है, ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। Okay now next question, question number seventeen है, शुष्क सेल में कार्बन की छड़ कार्य करती है। तो देखिए शुष्क सेल में कार्बन की छड़ एनोड का कार्य करती है। किसका काम करती है? एनोड का कार्य करती है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। Now next question, question number eighteen है, वाट का वाट को प्रकट कर सकते हैं। तो देखिए वाट को जूल प्रति सेकंड में प्रकट करते हैं। किसमें करते हैं? वाट को जूल प्रति सेकंड में प्रकट करते हैं, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। ना क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, विद्युत प्रतिरोध मापा जाता है। तो देखिए विद्युत प्रतिरोध ओम में मापा जाता है। किसमें मापा जाता है? विद्युत प्रतिरोध ओम में मापा जाता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। ना next question, question number twenty है, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर है?
तो देखिए चालक का विशिष्ट प्रतिरोध तापमान तथा चालक की प्रकृति पर निर्भर करता है। किस पर? तापमान तथा चालक चालक का विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? तापमान पर निर्भर करता है तथा चालक की प्रकृति पर निर्भर करता है। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, फिलंट कांच में होता है। तो देखिए फिलंट कांच में लेड क्रोमेट पाया जाता है। क्या पाता है, क्या होता है? लेड क्रोमेट होता है। किसमें? फिलंट कांच में लेड क्रोमेट होता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। Now next question, question number twenty two है, लाइकेन एक प्रकार का द्वैत पादप है जो दो विभिन्न वर्गों में पौधों के सहजीवी साहचर्य से बनता है। ये किन दो वर्गों के पौधे होते हैं? पौधों, ये दो वर्गों के पौधे के नाम बताना है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा शैवाल और कवक। क्या? शैवाल और कवक, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। Now next question, question number twenty three है, एंटी रेबीज का, एंटी रेबीज का टीका कब दिया जाता है? तो देखिए एंटी रेबीज का टीका जो है कुत्ता, कुत्ता काटने पर दिया जाता है। कुत्ते के काटने पर एंटी रेबीज का टीका दिया जाता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। Now next question, question twenty four है, बोगीबिल सेतु किस राज्य में है? तो देखिए बोगीबिल सेतु असम राज्य में है। किस राज्य में है? असम राज्य में है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। ना क्वेश्चन नंबर लास्ट है, यानी कि ट्वेंटी फाइव है, एनएमसीजी का पूर्ण रूप है। एनएमसीजी का पूर्ण रूप है, तो देखिए एनएमसीजी का पूर्ण रूप होता है national mission for clean Ganga. क्या है? National mission for clean Ganga, NMCG का पूर्ण रूप है, इसको आप याद रखिएगा। और आज का सवाल है फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। सवाल है, भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? तो देखिए इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आपको इसका आंसर नहीं पता है तो आप हमारे पिछले वीडियो में इसका आंसर पता कर सकते हैं, फिर आप उसका आंसर आप हम कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।